Shahrukh khan ने और राजकुमार हिरानी ने ये साबित कर दिया, नाम बड़े और दर्शन छोटे। दोस्तों, इस कहावत का मतलब क्या होता है? अगर आपको मतलब पता करना है तो आप Dunki मूवी देख लो। कल तक जिस मूवी के बहुत चर्चे हो रहे थे और सारी दुनिया जिस मूवी की वाहवाही कर रही थी, इतना तक बोला गया था कि Dunki मूवी सलार मूवी को खा जाएगी। अरे भाई साहब, खाने की बात तो छोड़ो, Dunki मूवी सलार मूवी के आसपास भी नजर नहीं आ रही है मुझे। कुछ दिन पहले राजकुमार हिरानी ने कहा था, अगर आपने थ्री इडियट्स मूवी सौ बार देखी है तो आप Dunki मूवी एक सौ दस बार देखोगे। और Shahrukh khan ने भी कहा था, ये मेरी लाइफ की अभी तक की सबसे बेस्ट मूवी है। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं, ये मूवी उतनी ही बेस्ट है जितनी Shahrukh khan की फैन और जीरो मूवी थी। इतनी घटिया और वाहियात फिल्म बनाई है राजकुमार हिरानी ने, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा है राजकुमार हिरानी जैसा लेजेंड ऐसी फिल्म बना सकता है। मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, राजकुमार हिरानी का ये सबसे घटिया वर्क है। अब हम मूवी के बारे में बात करते हैं। मूवी देखते टाइम आपको एक सेकंड के लिए भी एक्साइटेड महसूस नहीं होगा। हाँ, मूवी में कुछ कुछ पंच अच्छे हैं, जोक अच्छे हैं और बहुत सारे इमोशनल सीन्स है। वैसे इमोशन दिखाने में राजकुमार हिरानी से बड़ा डायरेक्टर तो इंडिया में कोई है नहीं, पर किसी मूवी को सुपर हिट बनाने के लिए इतना ही काफी नहीं है। मूवी बहुत ही स्लो है। मतलब थिएटर में जब मैं मूवी देख रहा था तो मैं सोच में पड़ गया, ऐसा कैसे हो सकता है, राजकुमार हिरानी की मूवी देखते टाइम मैं बोर हो रहा हूँ। हर पांच मिनट बाद एक जोक और हर दस मिनट बाद एक इमोशन सीन। इसके अलावा फिल्म में कुछ दूसरा था ही नहीं। अरे भाई साहब, अगर इतनी ही घटिया फिल्म बनानी थी तो सलार के साथ रिलीज करने की क्या जरूरत थी। एक्चुअली इन लोगों को अब उड़ता तीर लेना भारी पड़ जाएगा, क्योंकि सलार अब पहले ही दिन Dunki के सारे शो खा जाएगी। और हाँ, विक्की कौशल का भी अच्छा खासा कैरेक्टर है, पर इस बंदे का सिर्फ पंद्रह मिनट का कैरेक्टर है और उस पंद्रह मिनट में से ये बंदा साढ़े चौदह मिनट तो रो ही रहा है। मतलब समझ में नहीं आ रहा था इस बंदे को फिल्म में लेने की क्या जरूरत थी। खैर छोड़ो, पर फिल्म का म्यूजिक अच्छा था। जब भी बैकग्राउंड म्यूजिक बजता था ऐसा लगता था पीके मूवी का म्यूजिक उठा के उसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया है, क्योंकि धुन तो सारी पीके जैसे ही लग रही थी। Shahrukh khan ने अपने कैरेक्टर को अच्छे से निभाने की कोशिश की है, पर जब किसी एक्टर के दो कैरेक्टर दिखाते हो, मतलब बूढ़ा और जवान, उसके आवाज में थोड़ा तो चेंजेस दिखाओ। मतलब जैसी आवाज बूढ़े की है वैसी ही आवाज पच्चीस साल के लोंडे की है। अरे क्या बात है भाई। और स्टोरी में इतना मजा नहीं है जैसा राजकुमार हिरानी की फिल्मों में होता है। मतलब इन लोगों ने जितनी वाहवाही की थी इस फिल्म की, वो सब फूस निकल गया। ये प्रॉपर एक ड्रामा फिल्म है। तो दोस्तों, अगर आप लोग इस फिल्म को देखने जा रहे हो तो ये सोच के मत जाना कि बहुत मजा आएगा। ये मूवी पठान और जवान की तरह नहीं है, ये एक बजरंगी भाईजान जैसी कहानी है। कैसे चार लोग दूसरे देश जाने की कोशिश करते हैं और वीजा ना होने के कारण उनको कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, यही इस फिल्म में दिखाया है, दूसरा कुछ भी नहीं है। फिर भी आपको अगर देखनी है तो वन टाइम वॉच के लिए अच्छी है फिल्म, पर मुझे तो इतनी खास नहीं लगी। पर आपको ये वीडियो थोड़ा सा खास लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि BADBOYRAJA आपकी सेवा में हमेशा हाजिर रहेगा।